वापस सवागत है अते इह लेक्चर नमबर अड़ताली है अते आज असी आईगन वैलियू अते आईगन वेक्टर दियां प्रापर्टीज बारे गल करांगे इसलई इथे प्रापर्टी है इसलई जेकर साठे कोल लेंबडा है ए दे एक आईगन वैलियू दे तोरते अते फिर एकस इस दा अनुसारी आईगन वेक्टर होवे फिर ए अलफा, ए दी आइगन वेलियू लेंबडा ए है अते संबंदित आइगन वेक्टर X है ता ए प्रापर्टी की है कि जेकर लेंबडा ए अते X दी आइगन वेलियू, X अनुसारी है आइगन वेक्टर, उस स्थिती विच अलफा टाइम से अलफा, कुझ कोन स्टेंट कुझ सकेलर मात्रा है उदारन ले, रियल संख्यामा दे सेट तो इसलिए इथे अलफा ए दी आइगन वेलियू अलफा लेंबडा होवेगी ता ए अलफा गुना कीता जावेगा सिरफ लेंबडा अते अनुसारी आइगन वेलियू उही रहेगी जो एकस है इस प्रापटी नूँ असी आसानी नाल वेरिफाई कर सक दे हाँ इसलिए इथे एक एकस लेंबडा एकस दे इकुल है जो कि ए रिलेशन है साड़े कोल आइगन वेलियू अते आइगन वेक्टर लई है इसलिए जेकर तुसी मल्टीपलाई बाए अलफा कर दे हो इथे दो में पासे अलफा ए अते ए अलफा होवेगा अते फिर इस अलफा ए नूँ असी मेट्रिकस दे तौर ते मान रहे हां ताँ अलफा नूँ ए दिया हर एक एंट्रिया नाल मल्टीपलाई किता जावेगा अते इथे अलफा टाइमस लेंबडा ताँ इस रिलेशन नाल असी की देख दे हां कि ए अलफा एक ओल आइगन वेलियू अलफा लेंबडा है अते एकस आइगन वेक्टर है इस रिलेशन तो मेट्रिकस टाइमस एकस नूँ एकस इनटू कुछ स्केलर होना चाहिदा है ताकि एथों असी इस सिट्टा कड़ दे हां कि ए अलफा लेंबडा इस मेट्रिकस अलफा एदा आइगन वेक्टर दी आइगन वेलियू है जो पहला एकस है इसलिए आइगन वेलियू आइगन वेक्टर दी एक होर प्रापर्टी साड़े को ले है जेकर ए पावर एम है ता आसी इसनुई एम टाइमस मल्टिपलाई कर रहे हां ता जेकर साड़ा एम आइगन वेलियू हन किसे भी पाजिटिव इंटीजर एम ले लेम्बडा पावर एम अते अनुसारी आइगन वेक्टर एकस है इसलिए जेकर साड़े कोल उधारन लेए ए सक्वेर है इसलिए इस दा आइगन वेलियू उही आइगन वेक्टर दे नाल सिर्फ लैंबडा स्क्वेर होवेगा जिमें एक कोल है इसलिए एवी असी आसानी नाल देख सक्दे हां क्योंकि साड़े कोल एक एक एकस लैंबडा एकस दे बराबर है अते हुन असी एक स्क्वेर लेई इस नतीजे नू वेक्षन लेई उदाहर नाल लेई मल्टीपलाई कर सक्दे हां ता जो असी इथे दोवा पासे आनू ए नाल मल्टीपलाई करिये अते इथे राइट हैंड साइड एक लैंबडा एक कोन स्टेंट है इथे असी बाहर वाले पासे ले आ सक्दे हां अते फिर साड़े कोल एकस है अते जिसे एकस नू असी इस रिलेशन दे एकस नाल लैंबडा एकस द्वारा दुबारा बदल सक्दे हां ओ लेंबडा एकस दे बराबर है इसलिए जेकर इते एकस बदलो लेंबडा एकस द्वारा तांकी होवेगा साधे कोल एक लेंबडा इनटू लेंबडा एकस है जो कि लेंबडा सक्वेर एकस है ताहुन साडे कोल इते 1 सक्वयर X की रिलेशन है, जो के 1 सक्वयर X नाल इसे दा मल्टिपलीचेशन सी. ए dando है कि λेम्बाड़ा सक्वयर X दे बराबर है, कि A² मैट्रिक्स एक वरग दा आइगन वैलियू होन दा है. इत्थे λेंबडा स्क्वेर अते λेंबडा एदा आइगन वैलियू सी इसलेई इस रिलेशन दे नाल असी किसे भी पूरन अंक एम दी पावर लेई इक कान दे स्क्वेर दे आइगन वैलियू नू आसानी नाल प्रापत कार सकदे हां क्योंकि पावर आईगन वैलियू विच जावेगी याते बाकी आईगन वैक्टर भी उही होवेगा जो, इस लेंबडा दे आईगन वैक्टर, मैट्रिक्स ए लई सी, अगली प्रापर्टी, इत्थे असी देख्या है कि एह लेंबडा स्कुएर ए दा आईगन वैलियू है, होँण एक सकुएर मैट्रिकस दे दो आईगन वैक्टर ए दे दो डिस्टिंकट आईगन वैलियू दे अनुसारी लीनियरली ते इंडिपेंडेंट हांता असी इत्थे की साबित करांगे, ओ, दो वक्ख वक आईगन वैलियू नाल संबंदित दो आईगन वैक्टर, हमेशा रेखिक तौर ते इंडिपेंडेंट हुन दे हां, ए निरीखन असी पहला ही संख्यात्मक उदारना लेई देख्या है, पर असी इत्थे साबित कर सक्दे हां, खोर जेनरल मैट्रिकस लेई, किसे भी मैट्रिकस लेई, असी इस नतीजे नू सिदान तिक तौर ते साबित कर सक्दे हां, असी हुन की कंसिडर कर दे हां था, आओ ए कहिए कि एकस इक अते एकस दो भी दो डिस्टिंकट आइगन वेलियू लेंबडा एक अते लेंबडा दो अनुसारी इक दे दो आइगन वेक्टर हां, इसलिए ए लेंबडा एक अते लेंबडा दो ए दो डिस्टिंकट आइगन वेलियू असी मान ले हन अते ओना दे अनुसारी आइगन वेक्टर एकस एक द्वारा दर्साए गए हन जो लेंबडा एक दे अनुसारी है अते X2 एस आइगन वैलियू लेंबडा दो नाल संबंदित है इसलेई फिर नाल पावे है कि साधे कोल ए रिलेशन है ओ एस रिलेशन नू संतुशट कर दे हन कि XA लेंबडा एक टाइमस XA अते X2 दे बराबर है लेंबडा दो एकस दो दे बराबर है क्योंकि ओ इस आइगन वैलियू आइगन वैक्टर दा जोड़ा हन अते होन असल विच असी ए दिखाऊना चाओं दे हां कि AX1 अते X linearly independent हन इसलेई असी इस linear combination नू कंसिडर करांगे C1 X1 पलस C2 X2 सिफर दे बराबर है अते इसलेई ये इत्थे सिफर वैक्टर है जिसनू मैं पासे कर सकदा हां अते फिर असी दिखाऊनगे कि इस दा मतलब होवेगा कि A सही है ए linear combination सिफर है A सही है केवल 1 XC1 सिफर है अते C2 सिफर है इसलेई कि X1 अते X2 linearly independent हन इसलेई अजिहा करन लेई असी करांगे इत्थे C1 अते A X1 कंसिडर करो ता असी मूल रूप विच गुना कर दे हां मैट्रिकस द्वारा इसनू दित्ते मैट्रिकस A द्वारा एता साढ़े कोल C1 है A X1 क्योंकि C1 कोन स्टेंट सी असी इत्थे लिया है इसलेई C इसलेई अगले इत्थे हुन साढ़े कोल A X1 है अते साढ़े कोल A X2 है जिसनू असी लेंबडा 1 X1 अते लेंबडा 2 X2 नाल बदल सक्दे हां इसलेई साढ़े कोल मूल रूप विच ए 2 एक्वेशन हान हुन 1 C1 X1 पलस C2 X2 सिफर दे बराबर है अते इत्थे साढ़े कोल इक होर एक्वेशन C1 लेंबडा 1 X1 पलस C2 लेंबडा 2 X2 है असल फिच ए अग्यात असी C1 एक्वेशन अते दुजे नू 1 C2 X कंसिडर कर सक्दे हां इसलेई इत्थे वी साढ़े कोल C1 एक्वेशन है अते अग्यात दे नाल इते अग्यात सी इक एकसिक अते सी दो एकसिक दो हन ताँ ए दो लीनियरली एक्वेशन जा ओ लीनियर एक्वेशन सिस्टम सी इसलिए असी हुन सी एकसिक अते सी दो एकसिक दो तो अग्यात हन इस नाल हुन साडे कोल दो एक्वेशन हन इसलिए असी हुन असी इत्थे इस equation नंबर एक नू multiply कर दे हाँ इसलएई असी इस equation नू नाल लेंबडा multiply कीता है इक इसलएई जेकर असी इत्थे multiply कर दे हाँ ता साधे को lambda x1 x1 अते lambda x2 x2 है अते हुनेहना दो equation नाल 80 इस equation एक तोए equation नंबर दो सबट्रेकट कर सकदे हा अते फिर असी इस lambda 2 माइनस इस lambda 1 की परापत करांगे क्योंके इस term cancel हो जावेगी इसलएई सानू इस C2 x2 दे बराबर सिफर दे नाल lambda 2 कटाओ lambda 1 मिलेगा अते हुन जो असी देख दे हा कि इस equation दा मतलब ए होवेगा कि C2 सिफर बराबर है क्योंके इस lambda 2 माइनस lambda 1 सिफर नहीं हो सकदा क्योंके साड़े कोल 2 distinct eigen value हन अते एकस 2 eigen vector है जो दुबारा नान 0 vector है इसलए इस equation दा मतलब है कि C2 सिफर होना चाहिदा है इस दे तोर ते lambda 1 माइनस lambda 2 जा lambda 2 माइनस lambda इक सिफर नहीं है अते एकस 2 वी है सिफर नहीं अते फिर इस equation नंबर 1 तो दुबारा इत्थे C1 एकस 1 पलस C2 एकस 2 जे असी इस C2 नू सबस्टिट्यूट कर दे हा सिफर दे बराबर ता ए टरम सिफर होवेगा अते फिर साड़े कोल ए रिलेशन है कि C1 एकस 1 सिफर दे बराबर है अते दुबारा उसे दलील नाल क्योंकि एकस 1 सिफर नहीं हो सकदा इसलिए इत्थे दुबारा इसदा मतलब ए है कि C1 सिफर दे बराबर है क्योंकि एकस 1 सिफर दे बराबर नहीं है इसलिए इस दे नाल साड़े कोल होने C1 चिफर अते C2 चिफर हन अते ए हो देष C, A दिखाओन लई कि इस linear combination विच C1, X1 C2, X2 चिफर दे बराबर संबभ है, जदो A C1 होंदा है अते C2 दा सिफर होंदा है, A आइगन वेक्टर linearly independent हन, इसलिए इथे आइगन वेक्टर X1, X2 दो में linearly independent हन, इस लई एहो हो मामला सी जदों असी दो डिस्टिंकट आइगन वेलियू ते विचार कीता है पर असी खोर आइगन वेलियू ज लेवी इस केस नू जेन्रलाइज कर सकदे हां उदारन ले इत्थे साड़े कोल आइगन वेलियू X1, X2, X3, XR हन इत्थे साड़े distinct eigen value अनुसारी हन ए आइगन वेक्टर हन जो एहना eigen values दे अनुसारी करमवार lambda एक lambda दो lambda आर हन अते उस स्थिती विच वी असी ए साबत करन लेई similar चालदी वर्तों कर सकदे हां कि ए आइगन वेक्टर linearly independent हन इसलिए साड़े कोल ए बहुत वदिया नतीजा है जो distinct eigen values दे अनुसारी है आइगन वेक्टर linearly independent हन दे हन इसलिए साड़े कोल एक होर नतीजा हन दा है जेकर एकस एक का आइगन वेक्टर दे आइगन वेलियू लेंबडा दे अनुसारी है फिर एक के एकस वी उसे आइगन वेलियू लेंबडा दे अनुसारी आइगन वेक्टर हन इसलिए ए असी पहला वी देख्या है दित्ते गए आइगन वेक्टर ले तुसी किसे वी स्थिरांक मल्टिपलाई बाय कोई कोन स्टेंट कर सकदे हो अते एवी आइगन वेक्टर ही रहेगा अते एखो है जो असी इत्ते देखांगे वदेरे सिदान तक तौरते एक इसे मैट्रिकस लेवी सही है इसलिए इत्ते एकस लेंबडा एकस दे बराबर है जो के रिलेशन है इसलिए सानु दस्दा है के लेंबडा है आइगन वैलियू विचों एक अते अनुसारी आइगन वेक्टर X है अते फिर इसके टाइम ता असी एक्वेशन नू के नाल इत्थे दोवा पास्या नाल मल्टिपलाई कीता अते फिर साधे कोल के मल्टिपलाई ये X बराबर के टाइमस इस लेंबडा X है अते फिर असी इसनू जोड सकदे हां जिमें के इनटू इसके X अते उते लेंबडा टाइमस इसके X दे बराबर है इसलेई साधा ए रिलेशन है कि ये इते कुझ वेक्टर लेंबडा उही वेक्टर के X दे बराबर हान जो सानू दस्दा है कि एक के X दुबारा आईगन वेक्टर है जेकर X आइजन वेक्टर सीता के गुणा X वी इसके अते नान जीरो सकेलर लेई आईगन वेक्टर है इत्थे जेकर X Metric से दा आईगन वेक्टर है ता एक से दे इक तो वद आईगन वेलियू दे अनुसारी नहीं है इसलिए एक होर महतव पूरन नतीजा ए है कि ए आईगन वेक्टर है यूनीक है इसलिए जेकर तो हाडे कोल लेंबडा कहन लई आईगन वेक्टर अनुसारी है फिर AX किसे होर नाल मेल नहीं खांदा आईगन वेलियू इसलिए ए उस अर्थ विच यूनीक है इसलिए इथे जेकर असी मन देहा कि एक दित्ते मेट्रिकस लेई इथे साडे कोल है AX लेंबडा एक एकस दे बराबर है ए साडी अजम अप्शन है अते असी एवी मन सक्देहा कि AX लेंबडा दो एकस दे बराबर है पावासी ए मन लिया है कि AX आईगन वेक्टर AX दो आईगन वेलियू नाल मेल खानदा है जिस दा मतलब लेंबडा एक अते लेंबडा दो है इसलिए ए दो आईगन वेक्टर AX नाल मेल खानदे हन ए साड़ी अजम अप्शन है अते असी होन देखांगे कि ए संभव नह ही है इसलिए ए रिलेशन होन करके साड़े कोल असल विच लेंबडा एक एकस लेंबडा दो एकस दे बराबर है क्योंकि ओना कोल है इत्थे वेक्टर AX AX दा एही वेलियू है इसलिए ओ दो में एक कोहन इसलिए लेंबडा एकस लेंबडा दो एकस दे बराबर है जो पुद्रती तौरते सानू इथे के लेंबडा एक माइनस लेंबडा दो सिफर दे बराबर होना चाहिदा है इसलिए लेंबडा एक माइनस लेंबडा दो सिफर दे बराबर है पाव लेंबडा एक लेंबडा दो दे बराबर है क्योंकि ये एकसिक आइगन वेक्टर है अते इस इसलेई इथे साड़ी अजम अप्षन एंग केहा गया है, जेकर असे ये लेया है के इत्वे दो आईगन वैलियूज संता ए दो आईगन वैलियूज इकको जहे होने चाहिए देहां तो हाड़े कोल दो डिस्टिंकर्ड आईगन वैलियू नहीं हो सकते, जो के इक को आईगन वेक्टर दे अनुसारी है इसलेई इत्थे A-Ki कोल आईगन वेल्यू लेंबडा माइनस के है अते अनुसारी आईगन वेक्टर X है जो कहनदा है कि A-Ki इसलेई जे कर तुसी इसके नुए इत्थे सबट्रेकट कर दे हो ता इस नवे मेट्रिकस दे आईगन वेल्यू जे लेंबडा माइनस के होनगे अते अनुसारी आईगन वेक्टर X दे रूप विच रहेगा इसलेई इसनु दुबारा देखन लेई असी आईगन वेल्यू आईगन वेक्टर उत्ते इस स्टेंडर्ड नतीजे नाल शुरू कर दे हां जिस्दा मतलब है X बराबर लेंबडा X है इस्दा X होना लेंबडा X दे बराबर है असी इसके X नू दोमा साइडस विचो कटा नहीं सक दे इसलिए इत्थे लेंबडा X तो असी इसके X नू सब ट्रेकट कर दिता है अते इत्थे वी उही चीज के X है इसलिए एक के X तो इलावा कुछ नहीं क्योंकि ए आई एकस बस X है इसलिए इत्थे वी साड़े कोल के X है इत्थे वी साड़े कोल के X दो में पासे हन असी इसके X नू इत्फे X लई कटा दिता है असी I X लिख्या है क्योंकि साधे कोल मैट्रिक्स भी इकठे हन इसलई हुन जोड़ना असान होवेगा इसलई हुन ए प्रापत करन लई असी इस X नू इस Left Hand Side तो कामन ले सकते हां ता कि A- इसके I नू X विच अते थे वी इस Lambda minus के into X दे बराबर है इसलई इस Relational A दस्दा है कि जेकर A- के I कोल Eigen Value Lambda के है ता इस A- I Vector विच Eigen Value Lambda के है उससे ही Eigen Vector X तो पहला है ता ए एक होर नतीजा है कि जेकर साधे कोल है A नवा मैट्रिकस जो सिरफ एक माइनस के आई है ता असी Eigen Value तो एदे Eigen Value तो बारे जान दे हां अते थे A- इन्वर्स फिर महत्वपूरन है कि जेकर एक बेशक मौझूद है ता ही असी इस नतीजे बारे गाल कार रहे हां जेकर एक मैट्रिकस लई Inverse मौझूद है फिर इसीए इन्वर्स दा इस्थे i modular होगा जा Eigen Value एक ओवर bathtub इसलई ए दी उदारन लेए जेकर साधे को Lambda एक Lambada दो है फिर इंवर्स दा एक ओवरservice दा एक ओवरนะคะ दोậई गन व्याल्यू वज़ों होगा इसलिए इते inverse दा lambda उत्ते eigen value एक होवेगा अते अनुसारी eigen value x होवेगा ता eigen vector नहीं बदलेगा इसलिए सिरफ inverse matrix लेए eigen value है इस नतीजे नू देखन लेए साड़े कोल एकस lambda एकस दे बराबर है अते जेकर 802 पास्यानाल मल्टिपलाई बाए इनवर्स कर देहाँ ता साधे कोल एक X विच उलट हुन्दा है राइट हैंड साइड वी साधे कोल इनवर्स इनटू ए लैंबडा X है इसलिए 802 पास्यानू इस उलट नाल मल्टिपलाई कर देहाँ अते फिर साधे कोल की है, ए एंवर्स है, एकस दे बराबर है, इसलिए एंवर्स एकस, उस पास से तो जो साधे कोल इते उलट एकस है, इते साधे कोल एंवर्स है, X अते एह lambda है एक कोनस्टेंट तर्म है जो असी left hand side ले सक दे हाँ जिते एक inverse एस सिरफ identity matrix है अते एस x दे नाल identity matrix सानु इते x देवेगा अते एह lambda goes to left side तांके असी lambda उते एक परापत करांगे अते एह inverse है X अते ही रहेता हुन साड़ा की relation है कि ए inverse x बरापर 1 over lambda timers x दे मतलब है कि एक lambda over 1 के थे lambda over एक eigen value है इस दा एह inverse matrix है इसलिए inverse x एक और lambda timers x दे बरापर है इसलिए ये अते A transpose आइगन value दे समान है इसलिए ये अते एक transpose दे को जहे आइगन value हन अते जिसनों असी दुबारा असानी नाल देख सकते हां क्योंके एक minus lambda i दा determinant ओ characteristic equation है जो असल विच आइगन value दिन्दा है इसलिए ये थे एक characteristic polynomial जो कि ए minus lambda i है असी determinant दी परापर्टी नू जान दे हां कि इस matrix दा determinant 1 minus lambda i दा determinant 1 minus lambda i दे determinant दे बराबर होवेगा transpose matrix दे determinant नू नहीं बदलदा है तां तो असी इथे वर्ती गई संपती नू कटा के lambda i दा determinant इस दे determinant दे उस matrix दा transpose A minus lambda i बराबर है होने इस transpose दी परापर्टी इथे कहन दी है कि एक कटाओ lambda i transpose एक transpose minus lambda होवेगा अते i transpose जो कि दुबारा i है इसलिए इथे A transpose minus lambda i दे determinant दे बराबर है अते A अपने आपनू इस दा determinant दरसौंदा है इसलिए इथे A गुण polynomial A minus lambda i एक transpose minus lambda i दे characteristic polynomial दे समान है अते A relation कहन दा है कि साड़े को ले अते A transpose लेई समान characteristic equation है इस दा मतलब है कि ओह एक को आइगन वैलियू वल ले जानगे इसलिए इथे नतीजा ए निकलदा है कि A अते एक transpose दा इकको जहा आइगन वैलियू होवेगा इसलिए अते A transpose दा इकको आइगन वैलियू है इसलिए एक होर महतब पूरन नतीजा है जो असी आसानी नाल कार सकदे हा इस Determinant Property दी मददनाल पता लगाओ अगला थियोर में इसलिए इत्थे केरेक्रिस्टिक रूट दा अर्थ है आइगन वैलियू इसलिए कई वार असी केरेक्रिस्टिक रूट नूवी कहन दे हा था कि Hermitian Metrics दे आइगन वैलियू रियल होन इसलिए Hermitian Metrics की है इसलिए असी जान दे हा कि एह Hermitian है इक स्टार एक अर्थ दे बराबर है इक स्टार दा अर्थ इत्थे सन्यू का ट्रांस्पोज है कि असी ट्रांस्पोर्ट ले रहे हां अते असी कंप्लेक्स संजोग भी ले रहे हां Metrics दा इसलिए इस ट्रांस्पोज दा एक complex conjugate A दे बराबर है ता असी कहन दे हां कि ए हेर्मिटियन मैट्रिकस है। एह नतीजा की है जो हेर्मिटियन मैट्रिकस लई है। रूट रियल हन क्योंकि असी की देख्या है। ओ, हालांकि मैट्रिकस, सारियां रियल एंट्रीज होन पर असी मल्टिपलाई वाले रूटस नूँ complex संख्या दे रूप विच परापत कर सक्दे हां जो असी उदारन लेई पिछले लेक्चर विच वेक चुके हां जिते। साड्य कोल रियल एंट्रीज दे नाल एक बहुत ही सदारन दो बाए दो मैट्रिकस सी अते इस दे केरेक्रिस्टिक पोलीनोमियल जा मेरा मतलब है केरेक्रिस्टिक रूटस आइगन वैलियू नान रियल संता कंप्लेक्स इसलेई इथे साड़े कोल हेर्मिटियन मेट्रिक्स लेग कट्टों काट नतीजे हन की सारियां कैरेक्रिस्टिक रूटस इस मामले विच रियल हन जेकर लेंबडा दी एक विशेशता रूट है ए अते लेंबडा अनुसारी आइगन वेक्टर फिर असी दिखावांगे के ए लेंबडा रियल के में होना चाहिदा है इसलेई साड़े कोल ए एक एक एकस बराबर है लेंबडा एकस जो के आइगन वेल्यू आइगन वेक्टर दे रिलेशन दी प्रापर्टी है असी इथे इस एकस मल्टीपलाई बाई स्टार टर्म कर दे हां ता के एकस दा दुबारा ट्रांस्पोज एकस स्टार की हुंदा है अते इस दा कंप्लेक्स कंजूगेट इसलेई असी इस वेक्टर द्वारा दोमा पास्यानू मल्टीपलाई कर दे हां अते फिर A, lambda एक कोनस्टेंट तर्म है, इसलई असी इत्थे हमेशा सामने ले सक दे हाँ, इसलई A x star x है, इसलई साधे कोल x star A x lambda दे बराबर है, x star x है जो के एक relation है, अते होन असी इस conjugate transpose equation दे दो में पास यानू x star A x नू जोड़ दे हाँ, बराबर lambda x star x है, इसलई सानू इत x star A x, complex conjugate की मिलदा है, अते इत्थे वी, असी इस conjugate transpose x star नू दुबारा जोड़ दे हाँ, अते फिर साधे कोल इत्थे properties हैं, जो A x star, अते एक star अते दुबारा x star होन गिया, उत्थे मेरा मतलब है x star जा एक star जो x होवेगा, अते इत्थे वी साधे कोल, उही दरिश x star होवेग अते इस conjugate lambda दा उत्थे lambda बार होवेगा, साधा A relation है, अते साधे कोल A relation x star A x बराबर lambda x star A x V है, साधे कोल A relation x star A x lambda बार x star x दे बराबर है, इस equation तो complex conjugate लेके सानू A equation परापत होया है, अते होन साधे इत्थे ए दो समी करनहन, जिस दे left hand side, इक को जहा होवेगा क्योंकि A star A है ता इत्थे इत्थे वी A star है ता इहना दो सामी करना नाल असी की सिटा कड़ सक दे हाँ, के A right hand side, सिफर दे बराबर होना चाहिदा है, इस दा मतलब है lambda x star x, lambda bar x star x दे बराबर है, कारण A है के A x star है अते A हन, इत्थे उही हन इसले कुद पुद्रती तौरते right hand side, इत्थे वी अजेहा ही होवेगा, अते साधे को lambda x star x बराबर lambda bar x star, x है, अते एक, होने इह lambda, दस दा है, इसले ही असी left hand side lambda माइनस इस lambda bar x star x बराबर सिफर ले आ सक दे हा, अते x आइगन वेक्टर है ता जो ए, सिफर, x star x सिफर नहीं हो सकदा, इत्थे lambda bar दे बराबर होना चाहिदा है, क्योंके एह मातरा सिफर नहीं हो सकदी, इसले ही ए सिफर होनी चाहिदी है, ता इत्थे असी देख्या है कि lambda bar दे बराबर है, अते, एह हो है जो असी चौन द हाँ, इत्थे एह वेखन लई कि lambda real हान, इसले जेकर lambda आइगन वेलियू है, हेर्मिटियन मेट्रिकस दा फिर lambda bar बराबर है, पाव के एक real नमबर है, एक complex संख्या नहीं हो सकदी, ठीक है, सिमिलरली एक होर इसे तरह असी एहना निमनलिखत नतीज्यानों साबित कार सकदे हा जेहना विच परूफ दिया ओही समान लाइना हान, जो असी होने कीता है कि इस real आइगन वेलियू, symmetric matrix, वी real हान, जो असी वी कार सकदे हाँ, अते real सक्यू symmetric matrix दे आइगन वेलियू ता इत्थे साडे कोल इस दा मतलब है कि ए एक transfer माइनस है, दिये इसले इत्थे ए असली सक् symmetric matrix पूरी तरा imaginary हान, इसले ए इत्थे वी दिल्चसप है, ओ, अजेहे matrices दे आइगन वेलियू हान, जाता पूरी तरा imaginary जा सिफर की दो समबावनावां जो दुबारा जे तुसी पहले proof दी पालना कर दे होता, असी ये एक वी कार सक्दे हाँ, अते secure hermitian matrix दे आइगन है, पर हुण ए secure hermitian matrices है, जिस्दा मतलब है कि ए एक star minus a दे बराबर है, इसले इओना मामलिया लई, दी आइगन वेलियू पूरी तरा imaginary, जा दुबारा सिफर हान, इसले ए पहले proof दे, नतीजे हान, जो असी इत्थे आसानी नाल देख सक्दे हाँ, हुण एक होर महतब पू जेनरली साबित करो कि की साडे कोल एक सार मेट्रिक्स है, जिस्दा मतलब है कि एक star a बराबर है, इसले इत्थे एकस नू लेंबर्डा x कंसिडर कर देहा, अते फिर इत्थे दुबारा complex conjugate ले रहा है, A x star बराबर है lambda x star सानू की मिलेगा इसलएई असी इस प्रापर्टी दी वर्तों करांगे इसलएई x star अते a star बराबर है अ लेंबरडा बार x star होवेगा अते इस तो एक x बराबर है lambda x अते इस एक्वेशन तो x star a star lambda बार x star असी हुन करांगे इते उतपाद continue रखो असी प्रोड़कट लवांगे इसलएई इते x star अक star अते इस नाल एक एकस एह दो वेक्टर इसलएई x star अक star मल्टीपलाई बाए एह वेक्टर करोए x इस lambda बार x star दे बराबर है अते इस lambda x नाल मल्टीपलाई कीता गया है ता असी इते इह ना दो मादा प्रोड़कट कीता है अते फिर असी इते x star अते इस सहयोगी तानू की वेक्दे हां ता जो असी इसनू 1 star a दी वर्तों कर सकीए अते फिर x इते lambda बार ए लेंबड़ा एक कोन स्टेंट है ता जो असी आसानी नाल बाहर काड़ सकीए अते फिर साड़े कोल x star है x उते अते फिर असी इसनू कामन ले सक दे हां क्योंकि ये 1 star है ए आई दे बराबर है इसले इते साड़े कोल identity matrix है जिस्दा अरत है के ए टरम होर कुझ नहीं है ए टरम इते x star तो इलावा होर कुझ नहीं है अते x इसले इते साड़े कोल x star x है इते वी साड़े कोल x star x है असी इस x star x नू कामन लेंदे हां अते सानु ए लेंबडा बार एक माइनस मिलदा है लेंबडा अते एक सिफर दे बराबर है अते इसनाल सानु ए नतीजा मिलेा के एक लेंबडा बार लेंबडा दे बराबर है एक दे बराबर बार लेंबडा होर कुछ नहीं है पर lambda square दा संपूरन value है, इसलिए lambda square दा ए absolute value एक दे बराबर है, क्योंकि ए 0 नहीं हो सकदा, इसलिए ए 0 होना चाहिदा है, जो सानु ए 10 दा है, lambda bar, square 0 दे बराबर है, इसलिए इस दा मतलब ए है कि असी ए समझ लिया है कि lambda दा ए absolute value एक होना चाहिदा है, इसलिए ए 1 सार matrix, unitary matrix दे आइगन value दे, unit modulusus हन, ओही नतीजे असी orthogonal matrix लेवी वरत सकदे हा क्योंकि ओना कोल वी ओही property हुंदी है, इक transpose आई दे बराबर हुंदा है ता orthogonal matrices लेवी, असी इस तरह साबित कर सकदे हा कि इथे सारे similar बिलकुल समान step हन, अते असी दुबारा साबित कर सकदे हा कि ओना दे आइगन value वी unit modulusus दे हन, होना आइगन value दा स्थान जो असी हुने, पिछली सलाइड विच देख्या है इसलेई जेकर साडे कोल एक सक्यू हर्मिटियन matrix है, ओना दे आइगन values imaginary हन, पूरी तरह imaginary हन, इत्थे unitary matrix ओह इस ते पए हन, modulusus एक, अते हर्मिटियन matrix जां symmetric matrix लेई, रियल तोरे ते बैठियां होई या values हन, इसलेई मतलब के ओह रियल संख्यावा हन, इसलेई इत्थे सक्यू हर्मिटियन अते सक्यू symmetric लेई, इकको चीज एक सार है, अते orthogonal लेई, साडे कोल ओही नतीजा है, जो हर्मिटियन अते symmetry लेई, unit modulusus हन, साडे कोल, वी, दोवा लेई, इकको नतीजा है, कि ओह रियल entries हन, कनकलूजन ते पहुंचन लेई, इसलेई असी इस दियां कई properties, इक matrix दे eigen value अते eigen vector वेखिया हन, असी matrices दियां वक्ख वक किसमा ते विचार कीता है, जिथे, असी इस बारे 10 सक्दे हां की की, eigen value real imaginary होनगे, जेकर तो हाड़ी कालपनिक इत्थे 0 है, इसलेई इत्थे इहना सारियां properties विच सदारन विचार ACKEAX बराबर lambda X है, अते असी इहना सारियां properties नूँ साबित करन लेई, इस equation नाल खेड़या सी, अते हुन इहना नूँ हुन इह चरानू त्यार करन लेई वरते हन, तनवाद